मनी स्टॉक जहां पर है खबरें, खबरों के चलते होता है एक्शन, क्या होना चाहिए आपका रिएक्शन ये बताएंगे रवि जी और खबर बताएंगे हम, और उस पर निर्णय लेंगे आप कि आखिर में उसको खरीदें या बेचें, बने रहें, ये निर्णय आप विश्लेषण सुनने के बाद लीजिएगा। लेकिन सबसे पहले जो है लेकर के आते हैं, आज बहुत सारे सवाल आए हैं इसके, इस कंपनी के ऊपर, वो है GRSE. आज जो है काफ़ी ज़्यादा सवाल यहाँ पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं, बहुत लोगों ने लिया हुआ है, आज ही लिया हुआ है। लेकिन यहाँ पर खबर क्या है पहले वो पढ़िए आप। खबर यहाँ पर यह, कंपनी को कमर्शियल वेसल बनाने के लिए एक बड़ा ऑर्डर मिलता हुआ दिखाई दिया है और ये आपको बता दें इंटरनेशनल मार्केट से मिला हुआ है। फोर मल्टीपर्पज़, चार जो है मल्टीपर्पज़ वेसल निर्माण के लिए ये साढ़े पाँच करोड़ के आसपास, पाँच दशमलव चार करोड़ डॉलर का ये ऑर्डर कंपनी को मिला है और अगले तैंतीस महीने में कंपनी जो है इस ऑर्डर को पूरा करती हुई दिखाई देगी। और इसी के चलते आज हम देख रहे हैं कि शेयर के अंदर मोमेंटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन पहले भी ये शेयर काफ़ी शानदार रिटर्न दे चुका है। एक महीने में इक्कीस परसेंट, छः महीने में एक सौ तीन परसेंट, एक साल में दो सौ परसेंट का रिटर्न यहाँ पर ऑलरेडी आ चुका है। सर साढ़ा साढ़े सात परसेंट ऊपर इस समय ट्रेड करता हुआ, पौने आठ परसेंट ऊपर, सत्रह सौ इकहत्तर का भाव। Garden Reach Ship Builder and Engineers Limited, क्या सलाह रहेगी आपकी इन लेवल्स पे, जो लोग पहले ले चुके हैं उनके लिए और जो लोग अभी भी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी तलाशने के लिए जिन्होंने सवाल भेजा हुआ है उनके लिए?
देखिए, थोड़ा सा डिप मिले तो ही खरीदारी करने की राय है। फिलहाल इन लेवल से अगर देखते हैं तो एक बार 1850 तक के लेवल यहाँ पर देखने को मिलेंगे और अगर आपने लोअर लेवल पे खरीदा तो वहां पर थोड़ा प्रॉफिट जरूर बुक करिएगा। दोबारा एंट्री के लिए मुझे लगता है थोड़ा वेट कर लीजिए। 1650 से 1600 के लेवल्स अट्रैक्शन दे सकते हैं। स्टॉक अच्छा है, न्यूज का इंपैक्ट है, लेकिन गैप को एक बार फिल होने दीजिए, फिर फ्रेश एंट्री करिए। बाकी 1850 पे प्रॉफिट बुक करना मत भूलिए।
अट्ठारह सौ पचास पे प्रॉफिट बुक करना मत भूलिए अगर आपके पास पहले से है। अगर आप नई एंट्री लेना चाह रहे हैं तो अभी करंट लेवल पे मत खरीदिए, थोड़ा नीचे आने के बाद ही खरीदिएगा। चलिए अब जरा IREDA को लेकर के आते हैं और जैसा कि हमने आपको बताया था कि यहाँ पर आज खबरें हैं और उस खबर के चलते यहाँ पर एक्शन देखने को मिल रहा है। IREDA पे जरा से खबर दिखाइए जरा। IREDA पे आपको बता दें कंपनी के पर खबर ये है कि कंपनी ने बॉन्ड्स के जरिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए कंपनी ने जुटाए हैं और ये जो रकम कंपनी ने जुटाई गई है उसमें से पाँच सौ करोड़ रुपए बॉन्ड्स जारी करके जुटाए हैं और वहीं हज़ार करोड़ रुपए ग्रीन इशू ऑप्शन के जरिए कंपनी ने जुटाए हैं। और इसी के चलते आपको बता दें कि शेयर में मोमेंटम बना हुआ है और ये जो रकम जुटाई गई है इस पर सालाना ब्याज जो कंपनी को देना होगा वो सात दशमलव चार चार फीसद देना होगा। अगले दस साल दो महीनों के लिए ये कंपनी ने कर्ज जो है, ये रकम जो है वो जुटाई है। आ, अभी अगर हम देखें दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी ये शेयर में देखने को मिल रही थी जब हमने खबर बनाई थी। अभी पौने दो परसेंट ऊपर शेयर ट्रेड करता हुआ एक सौ नब्बे, एक सौ इक्यानवे के आसपास चलता हुआ। आ, सर इस पर हालांकि हम बातचीत कर चुके हैं लेकिन इस सेगमेंट को हम अलग से भी अपलोड करते हैं, तो आपकी टिप्पणी जानना चाहेंगे IREDA को लेकर के नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकते हैं?
देखिए 220 के लक्ष्य यहाँ पर साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं और मुझे लगता है कि जो न्यूज़ है उसका साफ-साफ इंपैक्ट आ रहा है और जिस तरीके से अब डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है, ग्राउंड रियलिटी पे फंडामेंटल अच्छे होते हुए नजर आ रहे हैं, टेक्निकल चार्ट पर स्ट्रांग हो रहा है, तो मुझे लगता है कि 220 के लक्ष्य के लिए यहाँ पर इंतजार करना चाहिए और जब भी डिप मिले तो एक बार खरीदारी करें। लॉन्ग टर्म का स्टॉप लॉस देखते हैं तो एक सौ पैंसठ रुपए का बनता है, तो फिलहाल स्टॉक को एकुमुलेट करिए और टारगेट होगा 220 रुपए का।
चलिए, तो दो सौ बीस रुपये के टारगेट के लिए आप खरीदारी करके चल सकते हैं। जो स्टॉप लॉस आपको बताए गए हैं उनका अवश्य ध्यान रखें आप लोग। तो ये राय निकल करके आती हुई अगली कंपनी को जरा स्क्रीन पर लेकर के आते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर क्या कुछ राय निकल कर करके आती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर आपको बता दें HAL के ऊपर आपको बता दें खबर आई है और एक और रक्षा क्षेत्र से जुड़ी हुई कंपनी जिस पर कि हम बात कर, कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पर खबर यह है कि ICICI Securities ने अब कंपनी पर अपना जो टारगेट प्राइस है उसको जो है बढ़ाया है। बाय रेटिंग के साथ अब शेयर पर लक्ष्य बढ़ा करके सत्तावन सौ रुपये कर दिया गया है। और कारण इसके पीछे कंपनी ने क्या दिया है कि कंपनी के पास चौरानवे हज़ार करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक पड़ी हुई है। वहीं आने वाले दिनों में भी कंपनी को नए ऑर्डर मिलने की उम्मीद है। अगले डेढ़ से तीन साल में कंपनी को एक दशमलव छः से एक दशमलव सात लाख करोड़ रुपए के ऑर्डर मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। इस शेयर ने भी काफ़ी शानदार उड़ान भरी है। छः महीने में सतासी परसेंट, एक साल में एक सौ पचासी परसेंट का रिटर्न HAL के शेयर में आता हुआ दिखाई दिया है। और आज हम देखें तो HAL के शेयर में जो है दो सवा दो परसेंट की मजबूती, फाइव टू एट टू का लेवल अब देखने को मिल रहा है। सर, HAL एक और शेयर जो है रक्षा क्षेत्र से जुड़ी हुई शानदार एक तरफा रैली देखने को मिली थी और अभी सत्तावन सौ रुपये तक के लक्ष्य निकल करके आ रहे हैं। आपके टारगेट क्या होंगे सर?
आ, विपुल जी, मैंने अभी आ, इस समय अगर HAL को देखो तो मैंने पहले भी आपको बताया कि मैं तो इस पे मल्टी बैगर स्टोरी यहाँ से भी देख रहा हूँ और लॉन्ग टर्म पे टारगेट देखते हैं तो 8000 तक के लक्ष्य आपको देखने को मिलेंगे। तो फिलहाल स्टॉक की जो इस तरीके की न्यूज़ है, इस तरीके के रिपोर्ट्स हैं, वो अब आपको आना आती हुई नजर आएंगी। फंडामेंटल नंबर्स अच्छे हैं, चार्ट पर अच्छा है, बजट की एक्सपेक्टेशन है, स्टॉक 8000 तक जाता हुआ नजर आएगा। छोटे नहीं बड़े टारगेट की यहाँ पर एक्सपेक्टेशन रखिए।
तो बड़े टारगेट के लिए आप यहाँ पर दांव लगा सकते हैं। तो ये 8000 तक के टारगेट जो है काफ़ी अग्रेसिव टारगेट यहाँ पर रवि जी की तरफ से निकल करके आते हुए लंबी अवधि के लिए, लेकिन ये टारगेट यहाँ पर निकल करके आए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली कंपनी जरा स्क्रीन पर लेकर के आइए, देखते हैं क्या है। IGL, IGL पर खबर यह है इंद्रप्रस्थ गैस पर कि CNG की कीमतों में एक रुपये प्रति किलोग्राम की बढ़ोतरी जो है वो कंपनी की तरफ से की गई है। कीमतें बढ़ाने के बाद से मॉर्गन स्टैनले ने कंपनी की रेटिंग और लक्ष्य दोनों में बढ़ोतरी कर दी है। कंपनी के ऊपर जो रेटिंग दी गई है वो आउट परफॉर्म की, ओवर वेट की दी गई है और इस ओवरवेट रेटिंग के साथ लक्ष्य बढ़ा करके पाँच सौ पचहत्तर रुपये कर दिया गया है। इसी के चलते आज हम देख रहे हैं शेयर के अंदर मोमेंटम बन रहा है। और एक और कारण है कि कंपनी की अब रूफटॉप सोलर और बैटरी रिसाइकलिंग क्षेत्र में विस्तार करने की योजना है। आज हालांकि एक परसेंट के आसपास की ही मजबूती यहाँ पर देखने को मिल रही थी जब हमने खबर बनाई थी। अब करीब पौने, अभी भी अब करीब पौने फीसद के आसपास की मजबूती है। IGL सर अब नए क्षेत्र में विस्तार कर रहा है, CNG की कीमतों में बढ़ोतरी हुई है, क्या भविष्य दिखाई दे रहा है आपको IGL का?
देखिए फिलहाल इस समय IGL यहाँ पर एक अच्छा स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ दिखा रहा है और मुझे लगता है कि अगर लॉन्ग टर्म ट्रेड है तो यहाँ पर बिल्कुल बने रहना चाहिए और शॉर्ट टर्म पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पर स्टॉक काफी अच्छा है। अप साइड में देखते हैं तो वापस से 490 के लिए आ, जाता हुआ नजर आ सकता है। तो लॉन्ग टर्म के ट्रेड के हिसाब से अगर देखें तो 550 के लक्ष्य, शॉर्ट टर्म पे देखते हैं तो एंट्री के लिए 455, 465 ये रेंज काफी अच्छी है। फिर भी करंट लेवल से एक अपसाइड मोमेंटम में 500 रुपए तक जाता हुआ नजर आ सकता
ठीक, ये राय निकल करके आती हुई। और इस बीच जैसा कि भैरव जी ने और तमाम लोगों ने जो टिप्पणी की थी कि बाईस सौ का आंकड़ा पार होगा, तो बाईस सौ का आंकड़ा अब से थोड़ी देर पहले छू करके वापस आया है। तो बाईस सौ के ज़्यादा दर्शक जो है हमारे साथ आज इस कार्यक्रम में जुड़े हुए थे। चलिए इस बीच जरा अगली कंपनी लेकर के आते हैं और वो है JK Paper. JK Paper क्या बल्कि पूरा पेपर सेक्टर के बारे में जरा बातचीत कर लेते हैं। यहाँ पर आपको बता दें जीएसटी काउंसिल की बैठक में एक पेपर इंडस्ट्री को एक बड़ी राहत मिलती हुई दिखाई दी है। पेपर से बने जो बॉक्सेज होते हैं उस पर जीएसटी को 18 परसेंट से घटा करके 12 परसेंट कर दिया गया है। तो इससे कंज्यूमर के लिए भी आसानी होगी और जो आ, लोग बनाते हैं उनके लिए भी बड़ी राहत है यहाँ पर। और पेपर शेयरों में आज देख रहे हैं हम कि अच्छा मोमेंटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है। उसमें JK Paper साढ़े सात परसेंट, Orient Paper में चार परसेंट, इसके अलावा शेषासाई में करीब तीन परसेंट से ज़्यादा मजबूती देखने को मिल रही है। तो पेपर शेयरों में आज अच्छी खरीदारी देखने को मिल रही है। सर, ये रैली कितनी ऊंचाई तक जाती हुई दिखाई दे रही है और ये ये शॉर्ट टर्म की रैली है या आपको लग रहा है कि अब यहाँ पर ये रिकवरी कंटिन्यू होती हुई दिखाई देगी?
है। देखिए फिलहाल तो शॉर्ट टर्म पे भी देखें या लॉन्ग टर्म पे भी देखें तो पेपर जब से इलेक्शंस के ब- का टाइम आया था उसके बाद से रैली स्टार्ट हुई और अभी भी चल रही है और अब यहाँ पर एक्सपेक्टेशन पेपर इंडस्ट्री को थोड़ी ज़्यादा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी फिलहाल JK Paper की बात करें तो 550 और 55 के लक्ष्य यहाँ पर अचीव होते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर जिन लोगों ने लोअर लेवल पर खरीदा उनको थोड़ी प्रॉफिट बुक करने की भी सजेशन होगी। एक बार को इस न्यूज़ का फायदा उठाएं और थोड़ा सा प्रॉफिट बुक जरूर करें। जहां तक थोड़े प्रॉफिट बुक करने की बात है, अगर आपके पास 100 शेयर हैं तो आपको 35 से 40 शेयर यहाँ पर बुक कर लेने चाहिए, यानी पैंतीस से तीस से पैंतीस परसेंट का एक बार को मुनाफा वसूली कर लेनी चाहिए।
ठीक है, तो तीस से पैंतीस परसेंट की मुनाफा वसूली कर लेनी चाहिए। चूंकि बात हम बजिंग की कर रहे हैं सर और जीएसटी की बात छिड़ी है, तो एक और सेक्टर पे, हालांकि उसके हमने ग्राफिक्स नहीं तैयार किए, एक और सेक्टर है वो है फर्टिलाइज़र। फर्टिलाइज़र को भी काफ़ी कुछ उम्मीदें थी, दो दिन काफ़ी तेज़ी के साथ चले, जेएनएफसी हुआ, चंबल हुआ, इन सब में। लेकिन अब ये खबर जो आई कि इसको लेकर के कोई बातचीत ही नहीं हुई, इस पर कोई क्लैरिटी आई नहीं कि वहाँ पर कुछ राहत मिल सकती है फर्टिलाइज़र क्षेत्र को। तो उसके बाद से हम देख रहे हैं कि अब काफ़ी बुरी तरीके से गिर रहे हैं। दो दिन की तेज़ी में जिन लोगों ने ऊपरी लेवल पे खरीदा है उनको क्या आप लॉस बुक कर लेना चाहिए, क्या सलाह रहेगी, क्योंकि उधर भी काफ़ी सारे सवाल हमारे पास आते हुए दिखाई दे रहे हैं।
देखिए, फिलहाल तो अभी जरूर आप कह रहे हैं कि यहाँ पर थोड़ा सा लॉस हो रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि थोड़ा सा टाइम और देना चाहिए, थोड़ी और क्लियरिटी यहाँ पर आएगी तो उसके बाद ज़्यादा डिसीजन लेना आसान होगा। फिलहाल जो गिरावट है वो तो है, थोड़ा सा एक दो दिन का समय दें, शायद मेरे ख्याल से अगर बाउंस बैक बनने की संभावना बनी तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। अगर निकलना ही लॉस पे है तो फिर तो वो तो कभी भी निकल सकते हैं।
चलिए तो ठीक है, ये रणनीति यहाँ पर निकल करके आती हुई। और अब बजिंग स्टॉक्स में फिलहाल इतना ही।